नमस्कार, मैं doctor Sumit Gupta, consultant paediatrics, Manipal hospital, Ghaziabad. सर्दियों का मौसम चल रहा है। नॉर्थ में ठंड का असर कुछ ज़्यादा होता है। दिल्ली एनसीआर में टेम्परेचर अभी चार से पाँच डिग्री के आसपास चल रहा है। इसका सबसे ज़्यादा असर छोटे बच्चों में और बुज़ुर्गों में होता है। चार से पाँच साल से छोटे बच्चों की immunity बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होती, इसलिए उनका सर्दी खांसी होने का रिस्क इस मौसम में बढ़ जाता है। सर्दी जुकाम होने पर बच्चे सुस्त हो जाते हैं और खाना पीना भी छोड़ देते हैं, इसलिए इस मौसम में बच्चों के खाने पीने से लेके रहने सहने तक पूरा ध्यान रखना ज़रूरी है। बच्चों को ठंड से बचाने के लिए अच्छे से गर्म कपड़े पहनाने चाहिए। बच्चों को एक एक्स्ट्रा लेयर की ज़रूरत होती है। इसके साथ ही बच्चों की स्किन सॉफ्ट होती है, तो सबसे स्किन से पहली लेयर कॉटन के कपड़ों की पहनानी चाहिए, उसके ऊपर वूलन कपड़े इस्तेमाल करने चाहिए। छोटे बच्चों में कैप, सॉक्स और मिटेंस का इस्तेमाल भी करना ज़रूरी है। सर्दियों में बच्चों को बाहर ले जाने से बचें, स्पेशली शाम के और रात के टाइम जब टेम्परेचर कम होता है। लेकिन बच्चों को रेगुलर exercise करना और फिज़िकली एक्टिव रखना भी ज़रूरी है। खाने पीने में इस मौसम में कुछ एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत होती है और इन्फेक्शन से लड़ने के लिए कुछ पोषक तत्वों की भी आवश्यकता बॉडी को ज़्यादा होती है। तो एक बच्चों को healthy डाइट देनी चाहिए जिसमें कि ग्रीन वेजिटेबल्स और फ्रूट्स इस्तेमाल करने चाहिए। अच्छी immunity के लिए नींद भी प्रॉपर लेना ज़रूरी है। रिसर्च में ये देखा गया है कि जिन बच्चों में नींद जो बच्चे अच्छे से लेते हैं उनकी immunity भी ज़्यादा बेटर होती है। आठ से दस घंटों की नींद छोटे बच्चों में लेना आवश्यक है। हल्का जुकाम होने पर छोटे बच्चों को स्टीम दी जा सकती है, जिसमें कि अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो कोई छोटे कमरे में या स्टोर रूम में स्टीमर ऑन करके बच्चे को साथ लेके बैठा जा सकता है। बड़े बच्चों में नमक के गुनगुने पानी के गरारे कराना भी फ़ायदेमंद होता है। अगर बच्चे को फीवर तेज़ हो, पैरासीटामोल से ना उतर रहा हो, या बच्चे की सांस तेज़ चल रही हो, या बच्चा चिड़चिड़ा हो, या बच्चा बहुत कम खा पी रहा हो, इसके साथ यूरिन भी कम पास कर रहा हो, ऐसे में आपको अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि स्कूल रीओपन हो गए हैं, ऐसे में बच्चों में कफ cold का एक दूसरे से फैलना भी बढ़ जाता है। अगर आपके बच्चे को कफ cold हो रहा हो तो इसको स्कूल ना भेजें। उम्मीद है जिन पॉइंट्स को मैंने डिस्कस किया है वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा और बच्चे स्वस्थ रहेंगे। Thank you.